Hello friends, welcome to my channel. आज बनाएँगे पार्टी शादियों में बनने वाली हलवाई स्टाइल aloo gobi matar ki sabji. तो इसके लिए मैंने लिया है आधा किलो गोभी, जिसे मैंने अच्छी तरीके से काट के धो करके रखा है और उसे मैंने बड़े बड़े फूल काटे हैं। छोटे फूल काटने से गोभी मैसी हो जाती है। दो आलू काट के लिया है, एक कटोरी मटर है, फ्रेश मटर है, एक प्याज काट लिया है, थोड़ा सा हरा धनिया है, दो टमाटर, एक हरी मिर्ची, एक इंच अदरक का टुकड़ा और पाँच छः कली लहसुन है। तो हम अदरक, लहसुन, मिर्ची और टमाटर का पेस्ट बनाएँगे। तो पहले हम आलू गोभी को फ्राई कर लेंगे। तो गैस पे मैंने कढ़ाई को चढ़ा दिया है। अब इसी में हम तेल ऐड कर लेंगे, तीन से चार चम्मच के करीब, और तेल को थोड़ा गर्म होने देंगे। तेल हमारा गर्म हो चुका है। अब हम इसी में गोभी डाल देंगे। गोभी को थोड़ी देर इसी तरीके से फ्राई होने देंगे। तो गोभी को अलट पलट के अच्छे तरीके से फ्राई कर लेंगे, गोल्डन कलर होने तक। और गोभी के बड़े बड़े फूल काटते हैं तो सब्जी में गोभी दिखती है, ज़्यादा गलती नहीं है। तो देखिए गोभी पे कितना अच्छा कलर आने लगा है। तो गोभी हमारी गोल्डन कलर की हो चुकी है, अब हम निकाल लेंगे। फ्राई गोभी को इस तरीके से भी खाया जा सकता है, ऐसे भी खाने में बहुत अच्छी लगती है। अब आलू को भी हम फ्राई कर लेंगे। आलू को भी हम अच्छा गुलाबी कलर आने तक तलेंगे और इसे भी अच्छी तरीके से अलट पलट करके तल लेंगे। तो आलू हमारे अच्छे तरीके से फ्राई हो चुके हैं, अब इन्हें हम निकाल लेंगे।
अब तेल को हम कम कर लेंगे। तो तेल मैंने कम कर दिया है और तेल को थोड़ा गर्म होने देंगे। तो तेल गर्म हो चुका है, इसमें एक चम्मच जीरा डालेंगे, एक तेज पत्ता, थोड़ा सा दालचीनी का टुकड़ा, तीन लौंग और मसालों को थोड़ा क्रेकल होने देंगे। तो मसाले हमारे क्रेकल हो चुके हैं। अब यहीं पे ये एक प्याज बारीक काट के लिए वो डाल देंगे और प्याज को अच्छा गुलाबी होने तक भुनेंगे चलाते हुए। गैस की फ्लेम को मीडियम ही रखेंगे। तो देखिए प्याज हमारी अच्छी तरीके से गुलाबी हो चुकी है। अब यहीं पे हम आधा चम्मच हल्दी पाउडर ऐड कर देंगे, एक चम्मच धनिया पाउडर ऐड कर देंगे, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर ऐड कर देंगे, आधा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च ऐड कर देंगे, आधा चम्मच जीरा पाउडर डाल देंगे, आधा चम्मच काली मिर्च का पाउडर डालेंगे और मसालों को हम थोड़ा भून लेंगे। अब यहीं पे थोड़ा सा पानी ऐड कर देंगे। ये मैंने गर्म पानी लिया है ताकि मसाले हमारे जले ना। और मसालों को अच्छी तरीके से भूनेंगे चलाते हुए। तो देखिए मसाले हमारे अच्छे तरीके से भून चुके हैं। अब यहीं पे हम टमाटर, अदरक, लहसुन, हरी मिर्ची का पेस्ट ऐड कर देंगे और इसे भी चलाते हुए भुनेंगे। टमाटर को हम जब तक पकाएंगे जब तक कि ऑयल सेपरेट ना हो जाए। अब यहीं पे एक चम्मच नमक ऐड कर देंगे। नमक आप अपने स्वाद के हिसाब से ले सकते हैं। इससे हमारा टमाटर जल्दी पकेगा। तो नमक को अच्छे तरीके से मिला लेंगे और गैस की फ्लेम को मीडियम ही रखेंगे ताकि मसाले हमारे अच्छे तरीके से पकें। अब इसे एक मिनट ढक करके पकाएंगे। एक मिनट हो चुका है ढक के पकाते हुए। तो देखिए टमाटर हमारा थोड़ा पक चुका है, तेल भी ऊपर दिखने लगा है। अब यहीं पे हम मटर भी ऐड कर देंगे ताकि मटर भी साथ साथ पक जाएगा टमाटर के। मटर को भी अच्छे तरीके से मिक्स कर देंगे।
तीन से चार मिनट मटर और टमाटर को हम ढक कर के पकाएँगे ताकि टमाटर हमारा जल्दी पक जाएगा और मटर भी सॉफ्ट हो जाएँगे। तीन से चार मिनट हो चुका है ढक के पकाते हुए। तो ये देखिए, ऑयल सेपरेट हो चुका है, टमाटर हमारा अच्छी तरीके से पक चुका है। तो मसाला हमारा बहुत अच्छी तरीके से पक चुका है। अब हम तेज़पत्ता को हटा देंगे, इसका फ्लेवर मसालों में आ चुका है और इसे एक बार अच्छी तरीके से चला लेंगे मसाले को। और मसाला हमारा जितनी अच्छी तरीके से भुनता है सब्जी में उतना ही अच्छा टेस्ट आता है। अब यहीं पे आलू गोभी भी ऐड कर देंगे। आलू गोभी को भी मसालों के साथ अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे और एक मिनट तक मसालों के साथ आलू गोभी को भूनेंगे। तो एक मिनट हो चुका है आलू गोभी को भूनते हुए। अब यहीं पे हम गरम मसाला ऐड कर देंगे आधा चम्मच और इसे भी मिक्स कर लेंगे। एक बार आप इस तरीके से सब्जी बना करके देखिएगा, आलू गोभी मटर की बहुत ही टेस्टी बनती है। अब यहीं पे हम एक गिलास पानी ऐड कर देंगे। ये मैंने गर्म पानी लिया है और सब्जी को अच्छी तरीके से चला लेंगे। सब्जी थोड़ी ठीक लग रही है, आधा गिलास पानी और ऐड करेंगे क्योंकि ग्रेवी वाली सब्जी बना रहे हैं। तो टोटल डेढ़ गिलास पानी डाला है। आप ग्रेवी अपने हिसाब से रख सकते हैं, गाढ़ी या पतली। अब इसको हम ढक करके पकाएँगे चार से पाँच मिनट स्लो आंच पे। तो चार से पाँच मिनट हो चुका है सब्जी को पकते हुए, हम चेक कर लेते हैं। तो एक बार सब्जी को हम चला लेंगे, आलूओं को चेक कर लेंगे, आलू हमारे कितने पके हैं। तो देखिए आलू हमारे बहुत अच्छी तरीके से सॉफ्ट हो चुके हैं, सब्जी हमारी बन चुकी है। अब यहीं पे हम हरा धनिया ऐड कर देंगे और आप सब्जी की रंगत को देख सकते हैं। यहीं पे एक चम्मच कसूरी मेथी भी ऐड करेंगे। धनिया कसूरी मेथी को भी मिक्स कर लेंगे। तो देखिए सुपर टेस्टी सी गोभी मटर आलू की सब्जी बन करके तैयार है। अब गैस की फ्लेम को करते हैं बंद और मैं आपको सर्व करके दिखाती हूँ। तो देखिए हलवाई स्टाइल आलू गोभी मटर की सब्जी बन चुकी है। इसे आप रोटी से खाइए, पराठे से खाइए, राइस के साथ खाइए, पूरी से खाइए, बहुत ही टेस्टी लगती है। इसका स्वाद बहुत ही गजब का आता है।
तो इस तरीके से बनाना तो बनता है। थोड़े से हरे धनिया से गार्निश करेंगे। तो आपको आलू मटर गोभी की सब्जी की रेसिपी कैसी लगी कमेंट में बताइएगा। लाइक शेयर करिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूलें। मैं आपसे फिर मिलूंगी एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।